पहाड़ों में मौसम ने एक बार फिर से करवट बदल ली है। ऊंचाई वाले इलाकों में ताबड़तोड़ बर्फबारी हो रही है और मैदानी इलाकों में भी बारिश का दौर जारी है। हम आपको नौ तस्वीरें दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर CHAMBA जिले से है, दूसरी कुल्लू के आनी से, तीसरी सिरमौर के PAOTA SAHIB, चौथी धर्मशाला, पांचवी बिलासपुर, छठी मंडी के सुंदरनगर और सातवीं सिरमौर के PAOTA SAHIB और आठवीं तस्वीर रामपुर, आखिरी तस्वीर SHIMLA के ठियोग से, जहां पर जमकर बारिश और बर्फबारी हो रही है। इससे पूरे प्रदेश में ठंड बढ़ गई है। कहीं ना कहीं आवा-, आवाजाही पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है, तो कहीं पर्यटकों का जमावड़ा लगा हुआ है। लोग बर्फबारी का खूब लुत्फ उठा रहे हैं। देखिए खूबसूरत नजारा, आप PAOTA SAHIB की एक बार तस्वीर फिर से देखिए, जहां पर एक तरफ तो ये गाड़ी को यहां से निकलने में थोड़ी दिक्कत हो रही है और दूसरी तस्वीर ये बयां कर रही है कि किस तरीके से पर्यटक इस बर्फबारी का खूब लुत्फ उठाते हुए नजर आ रहे हैं। एक तस्वीर आपको बता दें, जिस तरीके से, अ, हमारे संवाददाता बात कर रहे थे लोगों से, लोगों का यहाँ पर काफी पॉजिटिव एटीट्यूड देखने को मिला, क्योंकि लोगों का कहना था कि बर्फबारी कभी-कभी होती है, लेकिन इन, इनके लिए अगर कुछ सेक्रीफाइस थोड़ा बहुत करना पड़ता है, थोड़ी दिक्कतें आती हैं, तो वो, वो उठाने को तैयार हैं। लेकिन बर्फबारी का पूरा मजा लेते हुए लोग यहाँ पर नजर आ रहे थे।